नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब स्वागत है आप सभी का अच्छी टिप्स यूट्यूब चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा घर में रख ले यह चीज इतना प्यार मिलेगा संभाल नहीं पाएंगे दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं फेंग शुई चीनी वास्तु शास्त्र की एक पध्धती है जिसमें सकारात्मक जीवन जीने और जीवन में खुशाली लाने के कई तरीके और उपायों के बारे में बताया गया है फेंग शुई से जुड़ी ऐसी कई चीजे हैं जिन्हें घर पर रखने से कई तरहे की समस्याएं दूर होती है जिस तरहे से सकारात्मक उर्जा और कई समस्याओं को दूर करने के लिए बास्तु शास्त्र के सिध्धानतों को अपनाया जाता है उसी प्रकार फेंग शुई के सिध्धानतों में सकारात्मक उर्जा के प्रवाह को बढ़ाने के बारे में बताया गया है यदि आपके वैवाहिक जीवन में परेशानी चल रही है तो आप फेंग शुई से जुड़ी कुछ चीजों को अपने घर पर रख सकते हैं इससे दामपत्य जीवन में खुशाली आती है जानते हैं चीनी वास्तु शास्त्र फेंग शुई से जुड़े ऐसे पांच लखी चार्म के बारे में जिसे घर पर रखने से आप अपने जीवन साथी के साथ हैप्पी मैरिड लाइफ को इंजॉई करेंगे लखी चार्म जो आपके जीवन में खुशिया लाएगा परिंगों की पेंटिंग अगर पार्टनर के साथ आपका मनमुटाव चल रहा है या घर पर कलहकलेश की स्थिती बनी हुई है तो आप फेंगशुई के इस टिप्स को फॉलो कर सकते हैं फेंगशुई के अनुसार धर में जीवन साथी के साथ प्रेंग को प्रगाड करने के लिए परिंदों के पोस्टर लगाना चाहिए लेकिन परिंदे जोडे में होने चाहिए और इसमें प्रें भाव नजर आना चाहिए साथ ही पेंटिंग या तस्वीर लगाते समय इस बात का भी ध्यान रखें कि परिंदे पिंजरे में कैड ना हो और किसी प्रकार की तकलीफ में ना हो डॉल्फिन की पेंटिंग शादी शुदा जिंदगी में खुशाली बनाए रखने के लिए डॉल्फिन की तस्वीर रखना बेहद ही अच्छा माना गया है आप घर पर डांस करते हुए डॉल्फिन या खेलते हुए डॉल्फिन की तस्वीर लगाएं इससे दामपत्य जीवन में खुशाली बनी रहती है लाल रंग के गुलाब फूल फूलों से ना सिर्फ कमरे बलकी जीवन में भी महमोहक खुशबू आती है फूलों से जीवन में खुशाली आती है फेंगश्वी के अनुसार दामपत्य जीवन में प्रेन को प्रगाड करने के लिए फूल बेहद ही उप्योगी साबित होते हैं बेडरूम में लाल रंग के गुलाब के फूल रखने से आपका पार्टनर के साथ संबंध भी बिलकुल फूलों की तरहे प्यारा रहेगा अगर घर में आप रोजाना ताजा गुलाब के फूल नहीं रख सकते हैं तो लाल रंग के गुलाब फूल की पेंटिंग जरूर लगाएं सफेद घोडों की पेंटिंग घोडे को तरक्की का प्रतीक माना गया है वहीं सफेद रंग के घोड़े की पेटिंग को प्रेम के प्रगाड होने का प्रतीक माना गया है सुखी दामपत्य जीवन के लिए आप अपने घर की दीवारों पर सफेद घोड़े की पेटिंग भी लगा सकते हैं अपने और पार्टनर की तस्वीर लगाएं, फेंग शुई के अनुसार पार्टनर के साथ मधुर संबंध बनाए रखने के लिए खुद की और आपके पार्टनर की अच्छी तस्वीर बेडरूम में लगाएं इससे आपका दामपत्य जीवन खुशाली से भर जाएगा तस्वीर को दीवार पर लगाते समय इस बात का विशेश ध्यान रखें की तस्वीर में आप और आपके पार्टनर दोनों मुस्कुराते हुए और एक साथ हो तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें धन्यवार